जो तू ना मिला मुझे दिल को क्या बताऊंगा। यस, हाँ जी भाई, वेरी गुड आफ्टरनून। करेंगे शुरुआत, है ना? चलिए भाई, लिंक अभी तक आपके ग्रुप में आई नहीं होगी, हॉल हॉल करके आ जाएगी, है ना? ऑफिस में बोलो भाई, थोड़ा वक्त लगेगा। And we are starting with the new topic today, है ना? आपका चैप्टर नंबर वन है, सबसे बड़ा चैप्टर भी यही है और थोड़ा इंटरेस्टिंग भी है, थोड़ी तो आपको लॉजिकल चीज़ें मिलेगी यहाँ पर, ठीक है। जो भी ऑनलाइन देख रहे हैं एक बार कंफर्म कर दीजिए फटाफट से, ऑडियो वीडियो सही है कि नहीं। एंड जो बच्चे फेस टू फेस आना चाहें बिल्कुल आ सकते हैं, कुछ बच्चे पूछ रहे थे पहले, तो जो जिनका फेस टू फेस का प्लान है बिल्कुल बिल्कुल बिंदास आ सकते हैं। सोचा तुम्हें जो रात दिन, तू जो ना मिला मुझे, तू जो ना मिला मुझे। आईसीआईसीआई की बुक्स आ गई आपके घर? अंजलि जी बधाई हो बहुत बहुत। दिल को क्या बताऊंगा, दिल को क्या बताऊंगा। तनुजा गुप्ता जी, अरे माधव। विशाल क्या बोल रहे हैं? <clears throat> आओ मिलकर एक समझौता कर लेते हैं, आओ मिलकर एक समझौता कर लेते हैं, दिल तुम रख लो हम तुम्हें रख लेते हैं। वाह, बहुत शानदार, प्राउड ऑफ यू। क्या नहीं, अभी मोदी सर ने अभी तो छोड़ा पाँच मिनट पहले, मैं देख रहा था मोदी सर कब छोड़ रहे हैं कब छोड़ रहे हैं, इलेवन फोर्टी फाइव के आसपास छोड़ा आई थिंक, ट्वेल्व फोर्टी फाइव के आसपास, तो इसलिए मैं ऊपर लेट आया। दो लेक्चर मिस हो गए, कोई चिंता मत करो, कोई दिक्कत नहीं है। And we are starting with anyways new chapter. Link आ गई सबको? ओके।
ये बुलेटिन नवंबर वाले से पाँच छः महीने पढ़ना है, है ना, पाँच से छः महीने की ये बुलेटिन करनी है, मैं करवा दूंगा, आप चिंता मत करो। चलो भाई करें शुरुआत, है ना। ओके चलो भाई देखो, तो यहाँ पर होपफुली आपको विजिबल है। तो मॉड्यूल में आप आ जाइए आपके चैप्टर नंबर वन से। तो we are starting with a very fresh chapter, first chapter, chapter one. तो आपका सबसे बड़ा चैप्टर आपके पूरे सिलेबस का यही वाला है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें बहुत सारे आपको नेशनल इंटरनेशनल बॉडीज के बारे में दिया गया है। तो ये इस चैप्टर का नाम है आपका national and international affairs. Okay, यहाँ पर आपका इंटरनेशनल एंड नेशनल अफेयर्स ये आ जाएगा आपके चैप्टर का नाम। <clears throat> चलो करें शुरुआत, है ना। देखो तो आपके मॉड्यूल में आप आ जाइए, आपका page number page number page number page number fourth है, जहां पर आपको सबसे पहले इंटरनेशनल बॉडी के बारे में दिया गया, which is your IMF, मतलब international monetary fund. Students distract हो जा रहे हैं, किससे डिस्ट्रैक्ट हो जा रहे हैं? यहाँ पर देखिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, तो आईएमएफ। ओके, तो भाई इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आपने सुना होगा कभी तो बचपन में, क्या होता है बताइए? गर्मी नहीं हो रही आप लोगों को? गर्मी नहीं हो रही?
फैन लगा तो स्ट्रीम बंद हो रही है।
फैन लगा तो स्ट्रीम बंद हो रही है, ये कौन सी बात है?
पुश करा फिर मैं फैन लगा तो कुछ तो ऑन हो रहा है।
जो तू ना बन जाए खतरों के खिलाड़ी, करके देखते हैं एक बार। ये क्लासरूम में कुछ कुछ तो नया नया होता है, इधर हवन करवाना पड़ेगा मेरे को लग रहा है। सोचा तुम्हें जो रात दिन। चलो भाई कुछ बंद नहीं हुआ ना, जो ऑनलाइन देख रहे हैं सब परफेक्ट चल रहा है ना? हाँ yes, I think yes. Okay, तो सबसे पहले आपको दिया गया इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। भाई what do mean by international monetary fund, पहले सुना है आपने, कुछ आपको ध्यान होगा आईएमएफ का, कभी स्कूल टाइम में पढ़ा होगा, ग्यारहवीं बारहवीं में या बचपन में। जय श्री राम। <clears throat> बताओ नहीं तो international monetary fund, world bank, ऐसे कुछ कुछ नाम आपने सुने होंगे, करेक्ट है। तो भाई जैसे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसके नाम से आपको समझेगा, इसके नाम से आपको समझेगा कि इसका काम क्या होगा, अंदाजा लगा सकते हो आप।
इंटरनेशनल फंड प्रोवाइड करना है ना, is your international monetary fund. तो बेसिकली क्या होता है कि भाई बहुत सारी कंट्रीज इस ऑर्गेनाइजेशन का, इस ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर हैं, तो इसका नाम है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो जो भी मेंबर कंट्रीज होती हैं उनको जब जब पैसे की जरूरत पड़ती है, पैसे का क्रंच हो जाता है, दिक्कत हो जाती है, कभी लोन्स लगते हैं या फिर इवन कोविड के टाइम पर जो पैसे लग रहे थे, तो ये प्रोवाइड करता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी पेमेंट्स यहाँ पर सेटल्ड रहने चाहिए, ट्रेड वगैरह में भी हेल्प करता है। तो ये सारे के सारे काम आईएमएफ मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जितना जितना मैंने हाईलाइट किया है वो सारी की सारी चीजें काम की है, सिर्फ उतने पर ही अगर एमसीक्यू बना तो उतने पर ही बनेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पूछा गया है कि आईएमएफ के कितने कंट्रीज मेंबर हैं, तो 190 कंट्रीज जो हैं, 190 कंट्रीज जो हैं वो उसके मेंबर्स हैं। तो पहले 189 हुआ करते थे, फिर धीरे से बढ़ा के उसको 190 कर दिया है। तो एक ये आपको याद रखना है। Then sorry, then next आपको यहाँ पर दिया गया है कि IMF was established in, IMF कब बना था? तो 1944 में। भाई इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आपका बना था, कब बना था? तो 1944 में बना था। और पहले फाउंडिंग कंट्रीज थी 44, मतलब स्टार्टिंग में जो फाउंडिंग कंट्रीज थी वो भी 44 थी, एंड ये बना भी 1944 में था। एंड उसके बाद यहाँ पर जो है इंडिया बना था 1945 वगैरह में, आगे लिखा हुआ मिलेगा। एंड इसमें लिखा हुआ है कि भाई कितने ने, आ, नेशन के लोग इसके स्टाफ है, कितने कंट्रीज के लोग इसके स्टाफ है। तो 150 कंट्रीज के लोग यहाँ पर जो आकर एम्प्लॉयमेंट में है, मतलब जॉब में है। ओके, तो अभी तक का आपने डेटा क्या क्या पढ़ा आईएमएफ का?
वन नाइन्टी कंट्रीज पार्ट है उसका। एस्टेब्लिश 1944 में हुआ था। पहले फोर्टी फोर कंट्रीज फाउंडर थी और अभी वन फिफ्टी नेशन के स्टाफ उधर काम करते हैं।
परफेक्ट, है ना। तो क्लियर हुआ क्या भाई क्या क्या बोला यहाँ पर? बच्चे बोल रहे कि हाईलाइटेड वाला पोर्शन कट हो गया है। अच्छा, अलग समस्या है जीवन में, रुको हटा देता हूँ हाईलाइटेड से। अब दिख रहा है कुछ कुछ तो नया नहीं होता इसमें। आज सुबह यहाँ एग्जीक्यूटिव का लेक्चर लेने आया, लेक्चर नहीं हुआ, फिर सेकंड फ्लोर में शिफ्ट किया। क्या अब सही आ रहा है? हाँ, ये सब हाईलाइटेड हटाऊंगा तो एकदम सही आ रहा है ना। चलो, तो अब जो ऑनलाइन देख रहे हैं स्क्रीन पे, आप देखो प्रॉपरली। देखो, तो हमने क्या बोला कि भाई 190 कंट्रीज जो है इसके मेंबर है। देन यहाँ पर ये बना था आपका 1944 में, 44 फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज थी इसमें। देन यहाँ पर 150 नेशंस के जो लोग हैं वो यहाँ पर स्टाफ है, ठीक है। इतना मुद्दा हो गया, इतना सभी ने हाईलाइट कर लिया। फिर आप देखिए IMF fundamental mission is to ensure the stability of the international monetary system. It does so in three ways. वह इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम को यहाँ पर जो है संभालता है, देखरेख करता है, और ये तीन तरीके से करता है। तो पहला वाला keeping track of the global economy, मैं हाईलाइट कर दूंगा, फिर से चिंता मत करो, अंडरलाइन कर दूंगा, हाईलाइट में दिक्कत जा रही है। तो ये क्या करते हैं, ग्लोबल इकोनॉमी का ट्रैक रखते हैं। नेक्स्ट वाला, lending to countries with balance of payment difficulties. भाई जिन कंट्रीज को बैलेंस ऑफ पेमेंट में दिक्कतें जा रही है उनको पैसा देते हैं। ना what do mean by balance of payment? पैसे की कमतरता बोले तो दिक्कत। ओके, बैलेंस ऑफ पेमेंट मतलब होता है कि हम दो चीजें चेक करते हैं, एक इंपोर्ट और दूसरा एक्सपोर्ट। तो हमारी कोशिश हमेशा क्या रहती है, एक्सपोर्ट ज़्यादा हो या इंपोर्ट ज़्यादा हो? एक्सपोर्ट हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, एक्सपोर्ट हमेशा जो है ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन अगर आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट में मिस मिसमैच हो जाता है, अगर इंपोर्ट आपके ज़्यादा है एक्सपोर्ट कम है, तो वहाँ पर आपके पैसे का मिसमैच हो जाएगा। तो उस केस में यहाँ पर बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो डिफिकल्टीज होती हैं, जिसको अपन कहते हैं deficit in balance of payments. Balance of payment simply मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट आइडियली जो है इक्वल होनी चाहिए, या एक्सपोर्ट ज़्यादा हुए तो भी चलेगा। लेकिन अगर आपके इंपोर्ट ज़्यादा है एक्सपोर्ट कम है, तो फिर आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट में दिक्कत जाती है। उसको हेल्प करने के लिए, सुधार करने के लिए आपको हेल्प करता है आईएमएफ। तो बैलेंस ऑफ पेमेंट की दिक्कतें भी सही करता है। Then next वाला मुद्दा आपका giving practical help to the members. तो यहाँ पर प्रैक्टिकल हेल्प भी अपने मेंबर्स को देगा। मतलब अगर कोई नए नए टाइप के आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट चालू कर रहे हैं, कुछ नए आपको पॉलिसीज चाहिए, तो प्रैक्टिकल हेल्प भी आपको आईएमएफ करता है। ठीक है, तो आपने जो अभी तक पढ़ा वो पढ़ा कि भाई यहाँ पर टोटल 190 कंट्रीज इसकी मेंबर है। ये बना था 1944 में। कितने फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज थी? 44। कितने लोगों, कितने नेशंस के लोग यहाँ पर स्टाफ हैं? तो 150 नेशंस के। Then उसके अलावा ये आपको जो है हेल्प करते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम में तीन चीज़ों के लिए। पहला वाला ग्लोबल इकोनॉमी, मतलब किस तरीके से, तो ग्लोबल इकोनॉमी का ट्रैक रखते हैं। Second, balance of payment difficulties जहां पर जाती है उनको पैसा लेंड करते हैं। तीसरा वाला, अपने मेंबर्स को प्रैक्टिकल हेल्प करते हैं। ओके, चलिए then next वाला आप देख पाएंगे तो आपको यहाँ पर दिया गया फास्ट फैक्ट्स। तो ये फास्ट फैक्ट्स वाली चीजें जो है ये भी काम की है। देखो तो यहाँ पर ये तो आप पढ़ चुके कि मेंबरशिप कितने कंट्रीज के पास है, तो 190। इनका हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में, इनका हेडक्वार्टर्स है भाई वॉशिंगटन डीसी में। Then third वाला, एग्जीक्यूटिव बोर्ड में कितने डायरेक्टर्स हैं, तो 24 डायरेक्टर हैं। तो आपको कैसे याद रखना है ना कि यहाँ पर 24 लोग मिलकर कपड़े धोते हैं हेडक्वार्टर्स में। ओके, तो आपको यहाँ कैसे याद रखना है कि 24 लोग मिलकर, मतलब दो डजन लोग मिलकर यहाँ पर कपड़े धोते हैं। कहाँ पर? हेडक्वार्टर्स में। दो डजन लोग बोले तो 24 एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स हैं, एंड कपड़े धोते हैं मतलब वॉशिंगटन डीसी में इनका क्या है, हेडक्वार्टर्स। ठीक है, है ना, परफेक्ट। अब नेक्स्ट अपने को दिया गया है अमाउंट अवेलेबल फॉर लैंडिंग। तो यहाँ पर कितना पैसा भाई लैंड करने के लिए अवेलेबल है, तो वन ट्रिलियन डॉलर्स। इतना पैसा टोटल ये बांट सकते हैं लोगों को, लोन के तौर पर दे सकते हैं। Now what do mean by one trillion, कितने जीरो होते हैं वन ट्रिलियन बताओ?
हंड्रेड सी आर, वन करोड़ में सात जीरो होते हैं, तो हंड्रेड सी आर में नौ जीरो हो जाएंगे ऐसा, है ना। बताओ वन ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं? अच्छा मिलियन में कितने जीरो होते हैं बताओ। कुछ लेक्चर मेरे छूट गया, अन्नी कुमारी नहीं, कोई चिंता मत करो, कवर हो जाएगा।
मिलियन मतलब टेन लाख
वन मिलियन बोले तो दस लाख, तो मिलियन में होते हैं छह जीरो, करेक्ट।
टेन लाख
Then आता है बिलियन, बिलियन में कितने जीरो होते हैं? तो नाइन जीरो, ठीक है। Then trillion में बारह जीरो, मतलब तीन तीन से बढ़ता है, ठीक है। छः जीरो, नौ जीरो एंड बारह जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लिखें <clears throat> नौ जीरो तो ये सौ करोड़ हो जाएगा, है ना, सौ करोड़ हो जाएगा। और अगर बारह जीरो डाल दिए दस हजार करोड़ हो जाएगा कि एक लाख करोड़ हो जाएगा। <clears throat> बारह जीरो है ना, तो एक दो तीन चार पाँच तो ये हो गए और ये सात हो गए, तो एक लाख करोड़ हो जाएगा, ठीक है। तो भाई ये होता है वन ट्रिलियन, मतलब ये कितना पैसा बांट सकते हैं, इनके पास कितना अवेलेबल है। तो एक लाख करोड़ मतलब वन ट्रिलियन, वो भी डॉलर्स में। ये तो अपन डॉलर मतलब वन डॉलर समझो अस्सी रुपए का है, तो यहाँ पर अस्सी लाख करोड़ रुपए ये बांट सकते हैं, इतना टोटल इनके पास है। परफेक्ट है ना। चलिए, तो ये वाला मुद्दा कौन सा आ गया आपका कि ये कितना पैसा बांट सकते हैं, तो one trillion dollar. Then next आपने को यहाँ पर दिया गया recipient countries of emergency pandemic financing. तो इमरजेंसी पेंडेमिक फाइनेंसिंग में हमने कितने कंट्रीज को हेल्प की थी? तो सेवेंटी सिक्स। तो हमने यहाँ पर सेवेंटी सिक्स कंट्रीज को हेल्प किया था, हमने जो यहाँ पर सेवेंटी सिक्स कंट्रीज को हेल्प किया था, ठीक है। Then यहाँ पर अपने को दिया गया है आईएमएफ इन न्यूज। तो भाई देखो आईएमएफ की यहाँ पर एफडीएमडी बनी थी गीता गोपीनाथ, तो ये इंडियन ओरिजिन की है। आईएमएफ की एफडीएमडी बोलो तो फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर ये बनी थी, इनका नाम है गीता गोपीनाथ। तो इतना ही ध्यान रखना है, है ना, बाकी इसमें कुछ काम का नहीं है, डेट वगैरह भी काम की नहीं है। ओके, तो हमने बोला भाई गीता गोपीनाथ जो है वो यहाँ पर अभी एफडीएमडी बनी है, that is your first deputy managing director. Perfect. Then next अपने को बोला है India at a glance. Then next आपको बोला गया है India at a glance. तो इंडिया एट अ ग्लांस में ये इंडिया से रिलेटेड कुछ कुछ चीज़ें आपको दी गई है। तो इन्होंने जो रियल जीडीपी 2022 में इंडिया का एक्सपेक्ट किया है वो किया है 9%। ना what do mean by GDP?
Inflation,
GDP मतलब इन्फ्लेशन होता है,
gross domestic product,
gross domestic product. अब एक्चुअली इसका मीनिंग क्या होता है?
total production in domestic India, gross.
Correct, gross domestic product बोले तो भाई पूरे इंडिया में कितने टोटल गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है उन सबको मिला दिया जाए तो उसको हम कहते हैं जीडीपी। तो यहाँ पर हमारा जीडीपी क्या रेट से ग्रो करेगा? तो यहाँ पर जीडीपी क्या रेट से ग्रो करेगा इंडिया का? तो इन्होंने यहाँ पर रेट दिया हुआ है कितना? 9% का। Very good. <clears throat> Then next अपने को दिया गया डेट ऑफ मेंबरशिप। तो इंडिया इसका मेंबर कब बना?
27 December
तो twenty seventh of December 1945। और आईएमएफ बना कब था?
1940.
1944 में। और इंडिया मेंबर बना 27 दिसंबर 1945 में। Then ये आप कंट्री रिपोर्ट याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, स्पेशल ड्राइंग राइट ये भी याद नहीं रखोगे तो भी चलेगा, कोटा ये भी ध्यान मत रखो तो भी चलेगा। ये ध्यान रख लो number of arrangements is membership, मतलब जब से इंडिया मेंबर बना है आईएमएफ का तो हमने कितनी बार हेल्प मांगी है? तो 7 बार। इसका मतलब है कि इंडिया मेंबर बनने के बाद कितनी बार हेल्प मांग चुका है? तो 7 बार हेल्प मांग चुका है। तो ये मुद्दा आपको दिया गया है आईएमएफ का। तो इसी के साथ आपका एक ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीट हो जाता है। ओके, तो यहाँ पर
1940 का मतलब अंडर ब्रिटिश हुआ
यस आज़ादी के पहले हुआ था। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको ना बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन दिए गए हैं, जैसे अभी आपने पढ़ा आईएमएफ, फिर आपको दिया गया एशियन, फिर आपको ये देते हैं ब्रिक्स, है ना, फिर सार्क, तो ऐसे जी ट्वेंटी, जी सेवन वगैरह वगैरह। तो इस टाइप के आपके पास बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन दिए गए। तो इसमें पहले आपने पढ़ा आपका आईएमएफ। तो एक बार वापस से देखते हैं भाई आईएमएफ के कितने मेंबर्स हैं बताओ?
190
190 कंट्रीज के मेंबर हैं। कितने कंट्री के लोग यहाँ पर स्टाफ हैं? 150। ये कब बना था आईएमएफ?
1944,
1944 में। कितने इसके फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज थी?
44,
44। इंडिया कब बना?
1947,
1940 के 5, 1945।
7,
इंडिया इसका मेंबर बना कब? 27 दिसंबर 1945 को। Then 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 India कितनी बार यहाँ पर अरेंजमेंट करवा चुका है? तो 7 बार करवा चुका है। उसके बाद कितने डायरेक्टर हैं,
20,
कितने लोग मिलकर कपड़े धोते हैं?
चौबीस,
2 डजन, मतलब 24। तो यहाँ पर 24 डायरेक्टर्स हैं एंड कपड़े धोते हैं, हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है?
Washington,
तो वॉशिंगटन डीसी में है। परफेक्ट, ठीक है। और ये कितना पैसा बांट सकते हैं आईएमएफ वाले? टोटल 1 ट्रिलियन डॉलर बांट सकते हैं। तो इनका काम है कि भाई पूरी ग्लोबल इकोनॉमी को जो है संभाल के रखना, उसके लिए 3 काम ये करते हैं। ग्लोबल इकोनॉमी को ट्रैक करते हैं, फिर
balance
Balance of payment difficulties जिसको ज़्यादा उसको पैसा देते हैं, अपने मेंबर्स को प्रैक्टिकल हेल्प भी करते हैं। और इनकी एफडीएमडी कौन बनी? तो गीता गोपीनाथ जो है इनकी एफडीएमडी बनी है। तो कोलकाता का ओरिजिन, ओरिजिन है इनका गीता गोपीनाथ का, दिखाता हूँ मैं आपको। देखा तुझे जो रात दिन, ये देखो, ये है गीता गोपीनाथ, है ना। कुछ कुछ फोटोज काफ़ी प्यारे हैं, है ना। पोज बदल जाएगा तो फिर इतना भी अच्छा नहीं लगेगा, बट ठीक है, है ना। तो ये है अपनी एफडीएमडी। क्या how much does Gita Gopinath make, ये भी दिया उनका। एस्टिमेटेड सैलरी इज करीब करीब पौने दो लाख डॉलर्स, मतलब कितना हो जाएगा, पौने दो lakh into one point six C R, seventeen forty three into आठ, मतलब सत्रह लाख समथिंग समथिंग इंटू आठ, yes one point six C R correct. तो करीब करीब डेढ़ दो करोड़ कमाती है। अब ये मंथली है कि साल का है पता नहीं, देखना पड़ेगा, साल का होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है।
देखा होगा
महीने का होगा
ये बड़े पोस्ट पे
नहीं तो कर्मचारी को ज़्यादा नहीं मिलता है, ब्लैक में ज़्यादा कमाई, सही बात है। इंडिया का कॉन्सेप्ट हर जगह चल रहा है। चलो ठीक है, आप पढ़ लेना ना, आंटी पसंद आई हो तो। चलो देखिए नेक्स्ट, नहीं वो तो मैं आपके लिए दिखा रहा था पुष्कर। क्या बोल रहे हैं, face does not match with the name. चमक गए ना आप लोग, इसलिए मैंने आपको फोटो दिखाया। आपको लग रहा होगा कोई तो आंटी है गीता गोपीनाथ साड़ी पहन के खड़ी होगी, ऐसा नहीं है। चलिए चले हम आगे, चलो सुनो। अब नेक्स्ट वाला आपको यहाँ पर एसोसिएशन दिया गया है एशियन। तो एशियन का फुल फॉर्म है, मतलब ये किसके लिए बना है, the association of South East Asian Nations, the association of South East Asian Nations. अब एशियन जो है एक्चुअली वो 10 कंट्रीज का ग्रुप है और ये 10 कंट्रीज का नाम अपने को याद करना है, ठीक है। 10 कंट्रीज का नाम अपने को याद रखना है। मैं आपको एक मिनट दे रहा हूँ, आप इसको पढ़ के याद करने की कोशिश करो, फिर देखें कि आप कितने रिपीट कर पाते हो बिना देखे। तो एक कोशिश करो एक बार 10 ये नज़र घुमा लो, 60 सेकंड्स आपके मैं स्टार्ट करता हूँ। एक ही मिनट, क्या बोले? नहीं, ठीक है, मैंने अपने टाइमर पे 60 सेकंड्स आपके लिए स्टार्ट किए है ना, मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ। आप देखो एक सेकंड में, एक मिनट में आप कितने याद कर पा रहे हो। रिया दवे जी कोलैब है, कोलैब। चलिए 30 सेकंड हो गए आपके, बचे 30 सेकंड और।
तू जो ना मिला मुझे, जो तू ना मिला मुझे, दिल को क्या बताऊंगा। पाँच सेकंड, चलो हो गए। अब एक काम करो, कहीं पर लिखो कि दस में से कितनी कंट्रीज याद आ रही हैं, बिना देखे लिखो, हाँ बिना देखे। अगर आपके पास नोटबुक है तो नोटबुक में लिखो, कहीं तो नहीं तो किसी मैसेज में लिखो, व्हाट्सएप पे लिखो, कहीं पर भी लिखो, भेज दो अपनी वाली को, और दस कंट्रीज का नाम देखो भाई कितने नाम याद आ रहे हैं। घर पे जा रहे हो? अच्छा पेपर उधर से ही क्या?
हाँ,
चलो, अरे बस बस, अरे बस, ऑल the very best. ठीक है, लाओ अस्सी नब्बे कम से कम। हाँ क्या बोल रहे हैं, रोज कोलैब इंस्टा पे पोस्ट हो रहे हैं। अब रील्स बनी हुई है तो क्या करें ना यार, रील्स बनी तो डालनी पड़ेगी ना।
एस आर के वाले एस आर के वाले
क्या बोल रहे हैं? एस आर के वाले मस्ती, अभी जो लेटेस्ट वाली डाली नहीं। अच्छा तुमसे मिलके दिल का है। हम्म, सबकी अपनी अपनी चॉइस नहीं। चलो शुभम को कितनी याद आ रही है? Singapore, Malaysia, Thailand, Indonesia, Philippines, Myanmar, छः नाम। तनुजा को कितने याद आ रहे हैं? छः नाम। अनिकेरी आप पूछिए, अब मैं पूछूंगा तो रैंडमली कैसे बताओगे ना, आप खुद लिख के तो देखो एक बार कितनी याद आ रही है। और याद नहीं आ रहे? उम्र हो चलिए आपकी, देखो दस में से छः नाम याद आ रहे हैं,
आठ
सात आठ, चलो बढ़िया। किसी को भी पूरे दस याद आए क्या? ईमानदारी से बताना, ईमानदारी से, झूठ बोला तो पाप लगेगा भाई। आठ तक नाम तो आ चुके हैं। प्रोफेशनल रीलर बन गए, नौ हो गए, ट्रेनिंग ले रहे हैं, ट्रेनिंग। लिख लिए, आठ याद आए। निकिता को सात याद आए, साक्षी को आठ, मुस्कान को नौ, ऑल इन वन को कुछ तो ऐसे छः सात। चलो तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ उसको याद करने का, थोड़ा सा फोकस करेंगे। देखो नाम कौन कौन से हैं एक बार रीड कर लेते हैं। नाम है ब्रुनई दरुसलेम,
ये
ओके, फिर है मलेशिया, फिर सिंगापुर, फिर Cambodia, Myanmar, Thailand, Indonesia, Philippines, Vietnam and Lao PDR. Okay, अब अपने यहाँ पर समझिए कौन है, अपने यहाँ पर है अमन चौहान। सुनो ध्यान से, तो अमन जो है ना, अमन क्या करता है, अमन ना बहुत ही दारू पीता है, बिल्कुल एक नंबर का बेवड़ा है। ओके, अब दारू पीते पीते जो है हमने उसको जो है नाम पूछा, हमने उसको नाम पूछा कि भाई नाम तो बताओ कौन सी दारू पी रहे हो। और वो दारू के साथ साथ खाना भी खा रहा था, तो चखने में थाई फूड खा रहा था, ठीक है, चखने में थाई फूड खा रहा था और खाते खाते गाना भी गा रहा था, खाते खाते जो है फिर वो गाना भी गा रहा था, और गाना गाते गाते वो बल्ब लगाने गया, है ना, फिलिप्स का बल्ब लगाने गया। तो जब वो फिलिप्स का बल्ब लगाने गया, हमने उसको पीछे से जाके मारा तो म्यांमार, लेकिन बेचारे को थोड़ी ज़्यादा लग गई तो मालिश भी करनी पड़ गई, मलेशिया। ठीक है, तो यहाँ पर जो है मालिश भी करनी पड़ गई तो मलेशिया। फिर हमने बोला लाओ इन दोनों को इधर जो मस्ती कर रहे हैं, हमने बोला लाओ इन दोनों को इधर, और इन दोनों बोले तो इंडोनेशिया। और उसने बेचारे ने दारू पिया था तो थोड़ा कम बोला उसने, तो कंबोडिया। वियतनाम हो गया ना ये नाम, दारू का नाम वियतनाम, ठीक है, है ना। तो इस टाइप के निमोनिक्स वगैरह से अपन जो है सारे के सारे नाम याद करेंगे। तो 10 नाम हो गए, 10 आप है ना, ये 10 नाम थे, 1 2 3 4 5 6, है ना, 10 हो गए, 10 नाम आपको याद हो जाएंगे। आगे 7 8 6 नाम जो भी हैं। फिर एक जी ट्वेंटी है जिसमें 20 नेशंस का नाम याद करना है, उसको भी मैं इसी तरीके से याद करूंगा। ओके, तो एक बार रिपीट कर लेते हैं, एक बार रिपीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर अमन जो है, अमन एक नंबर का बेवड़ा दारू पीता है, तो दारू सलीम। तो हमने दारू का नाम पूछा तो क्या हो गया, वियतनाम। साथ साथ में चखना खा रहा था, कौन सा वाला है ना, थाई फूड, तो थाई खाना खा रहा था। फिर खाते खाते गाना गा रहा था तो सिंग, तो सिंगापुर। और गाना गाते गाते बल्ब लगाने गया तो फिलिप्स का बल्ब लगाने गया तो फिलीपींस। फिर हमने उसको पीछे से जाके मारा, जब बल्ब लगा रहा था तो हमने पीछे जाके मारा तो म्यांमार। फिर जाके बेचारे की मालिश करनी पड़ी तो मलेशिया। फिर हमने बोला कि लाओ इन दोनों को इधर, तो लाओ पीडीआर, तो लाओ इन दोनों बोले तो Indonesia.
Indonesia,
And उसने दारू पिया था तो उसने थोड़ा कम बोला तो कंबोडिया। Clear, perfect, okay. तो ये है ना, आप चाहे तो नोट डाउन कर लो, अगर आपको नोट डाउन करना है, है ना, दारू then नाम then Thai food Singapore, है ना, ये सिंग कर रहा था, मैं लिख लेता हूँ साइड में, है ना, फिलिप्स का बल्ब बना देता हूँ। Then हमने उसको मारा, then ये हो गया आपका मालिश, then आपका लाओ इन दोनों को, है ना, एंड कम बोल दिया। तो भाई जिनको ऐसे याद हो गए पूरे 10 के 10 नाम, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में आप वापस से भूल जाओगे तो इसको लिख के रख लो, क्योंकि आपको बहुत सारे नाम ऐसे याद करने हैं, तो आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए।
तो क्वेश्चन किसका है?
इसमें पूछता है which of the country is not a part of ASEAN, और उसमें इंडिया का नाम डालेगा ऐसा, या फिर बोलेगा which of the country is a part of ASEAN, तो इसमें से एक आध नाम आएगा ऐसा। ठीक है, डन, समझ आया? चले हम आगे नेक्स्ट वाले मुद्दे पर। ओके, तो ये हो गया आपका एशियन के एशियंस के नेशंस के नाम। अब इसमें एशियन में आपको क्या क्या दिया गया है, तो यहाँ पर बोला है कि ये जो कंट्रीज ने ग्रुप बनाया था एशियन, ये बना था एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को बैंकॉक में। भाई कब बना था? एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को बैंकॉक में। तो ये वाली तारीख याद रखना, 8 अगस्त मेरी एक्स का बर्थडे आता है, ऐसे ध्यान रखना, ठीक है। 1967 को, है ना, बैंकॉक में। अरे कोला भी है रिया यार, मैं क्या करूँ, हद हो गई है। चलो, है ना। अच्छा, एक रील 1 मिलियन जाने वाला है आज, जो टिंग टिणिंग टिणिंग वाला था ना, वो
थ्री हंड्रेड के भी हो गए।
क्या बोल रहे हो, 300,
के भी हो गए।
उसी को तो वो 300 के परसों देखा होगा आपने। अभी वो 9 लाख क्रॉस कर गया है, अभी 10 लाख हो जाएगा रात तक, वायरल हो गया वो।
वायरल हो गया।
कितना हो गया बताऊँ अभी? जो तू ना 933 हो गया है, करीब करीब 9.5 लाख हो गया है। रात को 7-8 बजे तक 10 लाख हो जाएगा। मतलब एक दिन में उसको 2-2 लाख व्यूज गए। मतलब हमें, मैं हिसाब लगा रहा था कि एक मिनट में 138 लोग देख रहे हैं उस रील को, एक मिनट में वन थर्टी एट, 138, मतलब एक सेकंड में समझो करीब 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 2 से 3 लोग, ढाई हो गया मतलब, मतलब 2 से 3 लोग एक एक मिनट में देख रहे हैं, एक सेकंड में देख रहे हैं उस रील को। <clears throat> चलो
उससे भी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी।
क्या बोल रहे हो,
उससे भी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी।
उससे भी ब्लिंक स्टार्ट हो जाएगी, करेक्ट। अभी एक और एक घर वाला डला हुआ है, वो भी 94 के है अभी तो, वो भी 1 लाख होने वाला है, हो जाएगा मोस्टली। चलो, है ना। तो ये क्या हो गया आपका एशियन, एशियन तो ये कब बना था भाई? एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को, कहाँ पर? बैंकॉक में। एंड यहाँ पर एक एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसका नाम था, है ना, एशियन डिक्लेरेशन। तो यहाँ पर देखो फाउंडिंग कंट्रीज थी, मतलब 10 कंट्रीज तो अभी बनी है, पहले कौन कौन सी कंट्रीज थी? तो आपका Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand. तो कौन कौन है भाई फाउंडिंग कंट्रीज का नाम आपको याद रखना पड़ेगा। तो मैं नीचे लिख के भी रखा है, इंडोनेशिया, मलेशिया, देन आपका यहाँ पर फिलीपींस, सिंगापुर एंड थाईलैंड। मतलब देखो ये तो आई थिंक सीक्वेंस में था कि थाई खाना खा रहा था, फिर गा भी रहा था, फिर बल भी लगा रहा था, तो ये तो सीक्वेंस में ही था कि खाना खा रहा था, गा रहा था, फिर बल्ब लगा रहा था, एंड दो अलग से इंडोनेशिया एंड मालिश, एंड दो अलग से इंडोनेशिया एंड मालिश। शिवम कह रहे हैं सर कुछ पैसे देते होंगे इंस्टा वाले, काश एक एक व्यू के एक एक रुपए भी मिलते तो 10 लाख हो जाते, है ना। सारी रील्स मिला के तो एक साल का खर्चा निकल जाता। <clears throat> Insta वाले पैसे देते हैं, अगर किसी अकाउंट के बहुत रील्स वायरल होते हैं ना तो फिर एक मंथली लिस्ट आती है, उसमें 3 लोगों को एक एक लाख मिलता है, 10 लोगों को पचास पचास हज़ार मिलता है, फिर 30,000 मिलता है, फिर 20,000 मिलता है, फिर 10,000 मिलता है। तो ऐसी प्रॉपर लिस्ट निकलती है और मेरे काफ़ी फ्रेंड्स को आए हुए हैं, तो प्रॉपर वहाँ से आपको मैसेज आता है, फिर अपने अकाउंट डिटेल्स देनी पड़ती हैं, कैंसिल चेक वगैरह मंगाते हैं, पैन कार्ड आपका मंगाते हैं और प्रॉपर अकाउंट में पैसे आते हैं टीडीएस कटने के बाद। मतलब 30% का टैक्स कट जाता है और बचा हुआ पैसा आपके हाथ में आता है। तो अगर आप समझो 1 लाख रुपए आपको फॉर एग्जाम्पल मिले तो 30,000 का टैक्स कट जाता है और आपके हाथ में 70,000 आते हैं। लेकिन जब साल खत्म हो जाता है, जब अपना साल अप्रैल टू मार्च होता है ना, तो वो जो आपका टैक्स कटा है वो भी अपन रिफंड ले लेते हैं, तो वो भी पैसा अपने को अल्टीमेटली मिल जाता है। <clears throat> तो ऐसा होता है। ओके चलिए, तो ये आपका हो गया। एशियन बना था 8 अगस्त 1967 को बैंकॉक में। Then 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 ये 5 फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज थी, तो थाईलैंड, सिंगापुर, बल्ब मतलब आपका यहाँ पर जो है Philippines, then Indonesia and Malaysia. <clears throat> Clear done. Then next ये नाम आपको याद रखना है, H E Dato Lim Jock Hoi is the secretary general of ASEAN. तो इसके सेक्रेटरी जनरल का नाम क्या है? H E Dato Lim Jock Hoi. तो डाटो याद रख लो, डाटो ये बहुत डांटते हैं, हाँ, दारू पियोगे तो डांटेंगे ना, करेक्ट। तो यहाँ पर इनका नाम है H E Dato Lim Jock Hoi. Perfect है। क्या बोले?
आसान नाम क्यों है?
आसान है, बाहर क्या है ना, अपने जैसे तो राम शाम रख देते हैं। क्या बोले? फॉलो बैक दे दीजिए, अभी लेक्चर के एंड में अनफॉलो करके फॉलो कर देना, ठीक कर दूंगा। <clears throat> Okay done. चलिए साकिब जी बिल्कुल पहचाना, क्यों नहीं आ रहे हो लाइव, आप दिख नहीं रहे हो लाइव मुझे एग्जीक्यूटिव में। चलिए, तो ये एशियन के बारे में कुछ कुछ चीज़ें आपको दी गई है। अब उसके बाद जो काम का है एशियन में, वो काम का है, काम का है एशियन समिट हुआ था वॉशिंगटन डीसी में। हाँ यहाँ पर आ जाओ, पेज नंबर 7 आ जाओ। देखो बीच का कुछ काम का नहीं है, कभी एमसीक्यू बना नहीं है और बनने की उम्मीद भी नहीं है। 10 नेशंस का नाम था जो अपन ने याद कर भी लिया है, वो तो हो गया है। अब, अब, अब आप यहाँ पर आ जाइए कि फर्स्ट एशियन समिट जो हुआ था वो हुआ था इंडोनेशिया में, बाली में, 23-24 फरवरी 1976 को। तो ये दिख रहा है ना ऑनलाइन? यस दिख रहा है ना, हाँ। तो पेज नंबर 7 आपको मिलेगा, तो वहां पर आप इसको हाईलाइट टिक करके रखना कि फर्स्ट एशियन समिट जो हुआ था वो 1976 में हुआ था। कहाँ पर? बाली में, इंडोनेशिया में।
अभी तुरंत कर देता हूँ पक्का हंड्रेड परसेंट। ठीक, लेक्चर खत्म होने के टाइम में आपको बोल दूंगा, अभी कर ही रहे हैं लेक्चर तो हो ही गया ऑलमोस्ट। सॉरी है ना, अनफॉलो करके फॉलो कर दो, सबको फॉलो बैक कर दूंगा, ठीक है। देवेंद्र जी गुड आफ्टरनून। चलो क्लियर हुआ ये। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अपने को दिया गया US government sets date for special ASEAN summit in Washington. तो यहाँ पर वॉशिंगटन में इन्होंने जो है समिट प्लान किया था अट्ठाईस उनतीस मार्च को, एंड इनको होस्ट करने वाले थे जो बाइडन। जो बाइडन बोले तो
President of
है ना यूएस के प्रेसिडेंट, यस। तो आपकी यूएस के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, वो होस्ट करने वाले थे अट्ठाईस उनतीस मार्च को। देन एटीन्थ एशियन समिट जो है, है ना, वो हमने किया था बैंकॉक में अठारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस। तो यहाँ पर देखो एकदम मिलता जुलता है, एटीन्थ समिट भी है एंड अठारह अक्टूबर भी है, तो अठारह अठारह तारीख आ गई। तो एटीन्थ समिट भी है एंड एटीन्थ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को उन्होंने प्लान किया था बैंकॉक में। <clears throat> एक नाइनटीन्थ वाला भी चेक कर लेते हैं, लगे हम दो हज़ार बाईस को ही खत्म होने को आ गया है, देखें क्या बोलता है। कंबोडिया में ASEAN summit hosted by Cambodia from दस से तेरह नवंबर दो हज़ार बाईस। तो इसको भी लिख लो और इसको भी नोट डाउन कर लो, लेटेस्ट वाला इसलिए। तो यहाँ पर मैं इसको साइड में लिख देता हूँ कि जो आपका नाइनटीन्थ वाला एशियन समिट हुआ था वो कंबोडिया ने होस्ट किया था दस से तेरह नवंबर दो हज़ार बाईस। तो मेनली तो लेटेस्ट वाला याद रखना चाहिए, बट अपने मॉड्यूल में एटीन्थ ही दिया है, तो ठीक है। एटीन्थ वाला बैंकॉक के पास है, हाँ जी अंकी राजपूत भिजवा देंगे। तो एटीन्थ वाला बैंकॉक में हुआ था एंड नाइनटीन्थ वाला आपका कंबोडिया में। देखा तुमने जो रात दिन, यह समिट मतलब होता है कॉन्फ्रेंस, मीटिंग। आराध्या पांडे जी कहाँ पर? देखो इंस्टा इंस्टा पे डाउट्स मत भेजा करो, और इंस्टा पे मैं चेक नहीं करता हूँ, है ना, मतलब मैसेजेस में बहुत रेयर चेक कर रहा हूँ इसलिए। ठीक है, डन, क्लियर है। तो एटीन्थ एशियन समिट, चलो तो एशियन भी सारा का सारा हो गया। अब नेक्स्ट अपने को स्टार्ट करना है ब्रिक्स से, तो ब्रिक्स वाला जो अगले वाले इसमें कर लेंगे, है ना, ब्रिक्स वाला नेक्स्ट सेशन में कर लेंगे। तो अभी है ना इंस्टा पे जिस जिसको फॉलो बैक चाहिए तो अनफॉलो करके फॉलो कर दो, तो आपका नाम ऊपर आ जाएगा। ठीक है, यस पुष्कर, धीरे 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 हौले हौले।
विशाल भाई किसका मैराथन? ये इसका CSEET का 12 तारीख है ना, 25 के बाद, 25 दिसंबर के बाद मैराथन रिवीजन कर देंगे आपका स्टार्ट, क्यों चिंता कर रहे हो? देखा तुम्हें जो रात में, ठीक है। चलिए भाई, तो अभी के लिए हम यहीं पर रुकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। कल मुलाकात करेंगे सुबह 12:30 बजे। कोई टाइमिंग चेंज का आपको बताया क्या अभी तक, है ना? चलो ठीक है, तो कल अपन मिलेंगे सुबह 12:30 बजे। चलिए बाय, थैंक यू सो मच।